आज जब हम पहले ही बार यहां पर मिल रहे हैं और जैनती की मना रहे हैं उस समय निता जी हमारे बीच नहीं हैं हम सब उनको याद करते हैं और जो हमारे पुराने साथी हैं उन्होंने निता जी के साथ रहकर के पूरा का पूरा जीवन का संगर्ज देखा है आज जह हम लोग बैठे हैं यह आज पास जो विकास दिखाई दे रहा है यह सब निता जी की देन है मुझे याद है इस पंडाल में कई कारकम हुए हैं और एक समय ऐसा था कि हर वर्स सेफ़ई महसब का आयोजन यहाँ पर होता था यहाँ पर जो लोग पुराने हैं वो जानते होंगे के एक बार निता जी ने यहाँ पर सेफ़ई महसब के कारकम के बादम से सांस्कित कारकम का फैसा लिया था और उसी साल इतनी बारिश होई कि जो पंडाल लगा था वो पंडाल पूरा का पूरा ढह गया था और सभी कलाकार आ चुके थे जन्हें कारकम करना था लेकिन लग ऐसा रहा था कि बारिश हो रही है पंडाल गिर गया है तो आखिर कारकम कैसे होगा उस समय फिल्म इंडिस्ट्री के ही नहीं बलकि और बड़े बड़े कलाकार थे जब देखा उन्होंने यहां की इस्तिती तो उन्होंने का कि कैसे कारकम हो पाएगा लेकिन जब नेताजी ने सब लोगों से बाच्चीत की तो यहां पर लोगों को याद होगा कि उस दिन पूरी राद बारिश हुई उसके बाबजूत भी कलाकार हटे नहीं पूरा का पूरा कारकम हुआ और कारकम जब खत्म हो गया उसके आज बार जब नेताजी ने भाशन दिया और उन्होंने कहा कि इस बार तो बारिश में कारकम हुआ है लेकिन जब अगली बार का रिकम होगा तो बारिश का भी सामना करने के लिए वक्की पंडाल बन जाएगी और जिस पंडाल के नीचे हम लोग बैटे हैं ये नेता जी की देन है जो आज इतनी बड़ी पंडाल हम लोगो मिल पाई है ये तो बहुत छोटी सी चीज है लेकिन किसी भी छेत में अगर हम उठा करके देखें नेता जी ने एतिहास एक काम की है उस उचाई तक ले गए जिसकी हम और आप कभी कलपना नहीं कर सकते थी फौज के लोग वो जानते होंगे नेता जी जब डिफेंस मिनिस्टर बने उस समय जो शहीद फौजी होते थे उन्हें सम्मान नहीं मिलता था वो घर पूरे सम्मान के साथ नहीं आते थे जब नेता जी कोई जानकारी हुई और नेता जी डिफेंस मिनिस्टर बने उसी समय उनोंने फैस्चा लिया कि अगर हमारा जवान देश की रक्षा करते हैं अगर शहीत होता है तो उस जवान को पूरे सम्मान साथ उसके घर तक पहुँचाए जाएगा अगर आज शहीत गाओं पहुँच रहे हैं पूरे सम्मान के साथ तो वो नेता जी की देन थी ये दो तीन चीज़ें ही नहीं बलकि पूरे समाजबादी आंदोलन को खड़ा कर दिया पार्टी उन्हों ने बनाई और आज जिस पार्टी के बीच में हम और आप लोग काम कर रहे हैं ये उनी की देन है और सच्चाई तो यही है कि आज जब हम उन्हें याद कर रहे हैं तो हमें ये संकल्ब लेना चाहिए कि जो नेता जी ने रास्ता दिखाया समाजबाद का जो जीवन भर उन्होंने संगर्स किया आर्थिक और समाजिक चुनोतियों का उस रास्ते पे चल करके हम समाजबादी आंदोलन को और उन्चाई तक ले जाने का काम करें और संकल्ब लें कि जो सपना नेता जी ने समाज के लिए देखा था जो सपना हमारे गरीबों के लिए देखा था जो सपना हमारे तमाम उन लोगं को जो आजादी के बाद जो आभाव में जीवन यापन कर रहे है उनके लिए सफना देखा था उस सफना को पूरा करने के लिए हम लोग एक एक दिन लगा कर के नेता जी का सफना पूरा करें यहां नेता जी ने समाजबास ख़ाया वहीं भाई चारा सा लेकर के सौहार्द की राजनीत क्या होती है उसको भी रासा दिखाने का काम किया इसलिए आज के दिन जब हम उने याद कर रहे हैं तो यही संकल्ब लें कि समाजवादी अंदुलन को और आगे बढ़ाएं उशाई तक ले जाएं जो उनका सबना था वो हम पूरा करें इनी शब्दों के साथ आईवे सबी लोगों का हम आपको भरोसा दिलाते हैं कि निताजी ने जो काम आगे बढ़ाया था उन कामों को भी आगे बढ़ाएंगे और अगर हमें सैफ़ई महुसब जिस तरीके से निता जी मनाते थे और कारकम चलाते थे आने वाले समय में अगर सैफ़ई महुसब हमें शुरू करना पड़ेगा तो हम लोग उसको आगे बढ़ाने का काम करेंगे इनी शब्दों के साथ आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद और बहुत-बहुत आभार पेक्ट करता हूं